नमस्कार मित्रो मित्रो आज मैं चर्चा करने वाला हूं नवरतन पर नवरतन जो होते हैं हर व्यक्ति अपनी राशी के अनुसार धारन करता है मुंगा पुखराज मोती मानिक नीलम जो भी प्रन्तु बहुत व्यक्तियों को यह नहीं ध्यान दैता कि उसकी जो सिद्धी होती है उसकी जो पूजा होती है शुद्धी करन होता है उसके मंत्रों की संख्या क्या होनी चाहिए तो जो भी व्यक्ति मंत्रों से सिद्ध करना चाहता है बीज मंत्र आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे बीज मंत्र से इसको सिद्ध करें विधी अगर जानना चाहिए तो साथ हजार की संख्या मानिक की सिद्ध करने की होती है और यदि मोती आपको धारण करना है तो दस हजार मंत्र आपको जाप करने होंगे ये दो मानिक और मोती सुर्य और चंद्रवा की मैंने आपको संख्या बताई सिद्ध करने की कल हम फिर चर्चा करेंगे तब तक के लिए जैम आता है